नमस्कार, capital TV uttar pradesh में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। Honey Trap के बारे में आपने कई बार सुना और पढ़ा होगा। Honey Trap एक ऐसी साजिश है जिसमें अक्सर सेना के जवानों को फंसाया जाता है ताकि उनसे देश की जरूरी जानकारी निकाली जा सके। ऐसा ही एक बड़े रैकेट का खुलासा उत्तर प्रदेश के Meerut में हुआ है, जिसमें दो महिलाओं के साथ सात लोगों को गिरफ्तार किया गया है। तो आज बात होगी Honey Trap की, बात होगी Honeytrap racket के खुलासे की। तो चलिए शुरू करते हैं। पुलिस का तगड़ा एक्शन, Honeytrap गैंग का खुलासा, निशाने पर हिंदू युवक फंसाकर लाखों की ठगी। उत्तर प्रदेश का Meerut, जहां से Honeytrap कर उगाही करने का ऐसा गिरोह पकड़ा गया है जो अमीर लड़कों की पहचान करता, उन्हें अपने ट्रैप में फंसाता और फिर लाखों की उगाही करता। इस गिरोह का मास्टरमाइंड फिरोज नाम का युवक है। इस गिरोह में हिंदू पहचान के नाम सुमैया खान उर्फ शालू लड़कों से संबंध बनाती थी और फिर फिरोज के साथ रूहीना खान उर्फ सिमरन और बाकी के सदस्य उगाही का काम किया करते थे। खास बात यह कि गिरोह अधिकतर हिंदू लड़कों को अपने जाल में फंसाता था। हालांकि Meerut में जिस कांड में ये गिरोह पकड़ा गया है, उन्होंने तब आकिल नाम के मुस्लिम युवक को अपना शिकार बनाया था। पुलिस के मुताबिक ये गैंग ने Meerut के अलावा गाजियाबाद और दिल्ली तक के लड़कों को फंसाकर उनसे पैसे वसूल किए हैं। ये पूरा मामला तब खुला जब Meerut के प्रतापपुर थाने में ये गिरोह खुद ही पहुंच गया और दुष्कर्म का मुकदमा दर्ज करने का दबाव बनाने लगा। प्रतापपुर पुलिस को शक होने पर जब कड़ाई से पूछताछ की गई तब Honeytrap का मामला सामने आया। इस दौरान गैंग के सदस्यों ने भागने की कोशिश भी की, लेकिन पुलिस ने उन्हें दबोच लिया। पुलिस ने कुल सात लोगों को गिरफ्तार किया और गिरोह के पास से कार, बाइक, नकली आधार कार्ड और सात मोबाइल बरामद किए हैं। खुलासा हुआ है कि रात के वक्त गैंग की सदस्य दिल्ली की रहने वाली सुमैया शालू बनकर और दूसरी महिला रूहीना रेकी किए गए नंबरों पर मिस्ड कॉल करती थी। मिस्ड कॉल देखकर सामने वाला व्यक्ति कॉल करता तो उसे सॉरी बोलकर फोन रख दिया जाता था, लेकिन इसके बाद फिर मैसेज या मिस्ड कॉल की जाती थी और यहीं से बातों का सिलसिला आगे बढ़ता जाता था। मीठी मीठी बातें करके लोगों को धीरे धीरे जाल में फंसाया जाता था। ये गैंग बेहद ही शातिर है। मिस्ड कॉल से शुरू हुई दोस्ती झूठे प्यार में बदलकर अवैध संबंधों तक पहुंच जाती थी। कई बार अवैध संबंध बनाने के बाद पैसे की डिमांड शुरू की जाती थी।
जब तक पैसा आ रहा था तब तक ठीक, नहीं तो फिर दुष्कर्म का मुकदमा दर्ज कराने की धमकी या फिर मुकदमा दर्ज कराकर ब्लैकमेलिंग की डील शुरू हो जाती थी। एसपी सिटी आयुष विक्रम सिंह ने बताया कि प्रतापपुर थाना क्षेत्र के एक शादीशुदा युवक ने रिपोर्ट दर्ज कराई थी, शिकायत दर्ज कराई थी। उसने बताया कि कुछ दिन पहले उसके मोबाइल पर एक महिला का फोन आया। महिला ने किसी जरूरी काम से मिलने की बात कही। युवक ने उसका फोन काट दिया। कुछ समय बाद युवक ने महिला को कॉल करके पूछा कि उसका नंबर कहां से मिला। महिला ने बताया कि आपका नंबर मेरी सहेली रूहीना उर्फ सिमरन ने दिया है। फोन पर बात करते करते दोनों की दोस्ती हो गई और वो बात करने लगे। महिला ने अपना नाम शालू शर्मा बताया। तीन सितंबर की शाम छह वो युवक से मिलने के लिए Meerut आ गई। दिल्ली रोड रिठानी स्थित व्यू वैली होटल में दोनों ने कमरा लिया। युवक ने महिला से शारीरिक संबंध बनाए। होटल से बाहर आए तो शालू ने कहा कि यहाँ तो मेरे भैया भाभी आ गए हैं। होटल के बाहर एक स्विफ्ट गाड़ी और बाइक खड़ी थी। उन लोगों ने युवक को जबरदस्ती गाड़ी में डाल दिया। दिल्ली रोड पर काफी देर तक घुमाते रहे, फिर पिटाई करते हुए पचास लाख रुपए की मांग करने लगे। पैसा नहीं देने पर जान से मारने और दुष्कर्म के मुकदमे में फंसाने की धमकी दी। बाद में मामला दस लाख रुपए में सेट हो गया, लेकिन जब पैसा नहीं मिला तो दबाव बनाने के लिए युवक अकिल को लेकर ये गिरोह प्रतापपुर पुलिस थाने पहुंच गए और प्रतापपुर थाने पहुंचकर शालू शर्मा ने बताया कि वो यमुना नगर के निवासी है और प्रतापपुर के युवक ने झांसे में लेकर Meerut बुलाकर उसके साथ गलत काम किया। बातचीत के दौरान दरोगा मोहित सक्सेना को शक हुआ। पुलिस ने युवक को बुलाया और दूसरी ओर होटल में जांच शुरू की गई। इस दौरान शालू के साथ भाई भाभी बनकर आए दोनों लोग थाने से निकल भागे। पुलिस ने पीछा करके उन्हें प्रतापपुर फ्लाईओवर के पास दबोच लिया। जांच शुरू हुई और पीड़ित को थाने लाकर पूछताछ की तो उसने अगवा करने और 50 लाख रुपए की रकम मांगने की बात बताई। इसके बाद खुलासा हुआ कि यह पूरा गैंग Honey Trap में फंसाकर लोगों से वसूली करता है। पुलिस की जांच में Honeytrap गैंग का बड़ा खुलासा हुआ। पता चला कि दिल्ली, वेस्ट यूपी, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान और हिमाचल के साथ साथ कई राज्यों में ये गैंग सक्रिय है। पचास से ज्यादा लोगों को ये Honeytrap गैंग में फंसाकर वसूली कर चुका है। इस गिरोह में कई महिलाएं और अलग-अलग जिलों के लोग शामिल हैं। लोगों को झांसे में लेकर गैंग की महिलाएं यौन संबंध बनाती हैं। इसके बाद पीड़ित को उठाकर मुकदमे की धमकी दी जाती है और वसूली की जाती है। हालांकि Meerut में इस गिरोह का भंडाफोड़ हो गया। वहीं इस मामले में आकिल की तहरीर पर अपहरण, रंगदारी, धमकी देने के साथ साथ कई गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया है। वहीं इस मामले में तलाशी के दौरान महिला के पास से पुलिस ने तलाशी में शालू शर्मा नाम का आधार कार्ड बरामद हुआ है।
इस आधार कार्ड में छेड़छाड़ कर इसको बनाया गया है। पुलिस ने इस आधार पर बाकी धाराएं भी बढ़ा दी हैं। बताया गया है कि यह गिरोह अधिकतर हिंदू युवकों को शिकार बनाता था, लेकिन आकिल के मामले में इनकी पोल खुल गई और पकड़े गए। पुलिस ने इस मामले में पहला आसिफ निवासी बी 426 गली आठ राजीव नगर थाना हर्ष विहार पूर्वी दिल्ली, दूसरा फिरोज निवासी सी 306 राजीव नगर बैक कॉलोनी मंडावली थाना हर्ष विहार दिल्ली, तीसरा फहीम निवासी आठ बटा जी शहीद नगर साहिबाबाद गाजियाबाद, चौथा अनिकेत निवासी सैनिक कॉलोनी कसेरू खेड़ा थाना लाल कुर्ती Meerut, पांचवा दीपक निवासी डिलना थाना भोजपुर गाजियाबाद के साथ ही छठवीं सुमैया खान उर्फ शालू शर्मा, सातवीं रूहीना खान उर्फ सिमरन निवासी दिल्ली को गिरफ्तार किया है। एसपी सिटी Meerut आयुष विक्रम सिंह ने बताया कि इस गिरोह के पास से जो मोबाइल फोन बरामद हुए हैं उसमें कुछ वीडियो भी मिले हैं, जबकि काफी वीडियो गैंग की महिला ने डिलीट भी कर दिए हैं। पूरे गैंग से पूछताछ में कई बड़ी जानकारियां हाथ लगी हैं। कितने लोगों को निशाना बनाया गया और कितना पैसा ऐंठा गया, इसकी जांच की जा रही है। Honey Trap में फंसाकर कितने लोगों पर दुष्कर्म का मुकदमा दर्ज कराया गया, उसकी भी जांच चल रही है। वहीं Honey Trap की बात की जाए तो Honey Trap जैसे नाम से ही जाहिर है कि हनी यानी शहद और ट्रैप मतलब जाल, एक ऐसा मीठा जाल जिसमें फंसने वाले को अंदाजा भी नहीं होता कि वो कहाँ फंस गया है और किसका शिकार बनने वाला है। अक्सर सेना के जवानों की Honey Trap में फंसने की खबर सामने आती है। खूबसूरत महिला एजेंट सेना के अधिकारियों को अपने हुस्न के जाल में फंसाती हैं और उनसे महत्वपूर्ण जानकारियां हासिल कर लेती है। Honey Trap दरअसल जासूसी का एक तरीका होता है। खुफिया जानकारी इस्तेमाल करने के लिए Honey Trap का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें आमतौर पर खूबसूरत लड़कियों का इस्तेमाल कर किसी शख्स से राज उगलवाए जाते हैं। फोटो, वीडियो या फिर मैसेज के जरिए ब्लैकमेल किया जाता है। इसमें अक्सर लड़कियां टारगेट शख्स को अपने हुस्न के जाल में फंसाकर उनसे किसी खास मुद्दे पर खुफिया जानकारी हासिल कर लेती है। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई भी अक्सर भारतीय थल सेना, वायुसेना और नौसेना से जुड़े लोगों को Honey Trap में फंसाने की कोशिश करता रहता है। अभी तक का ट्रेंड देखें तो पता चलता है कि सोशल मीडिया के जरिए सेना से जुड़े लोगों को फंसाया जाता है। ये जरूरी नहीं कि सामने जो लड़की बात कर रही है वो वास्तव में एक लड़की हो। कई बार पुरुष एजेंट महिला बनकर बात करते हैं। इसके लिए फेक प्रोफाइल बनाई जाती है। ये इस कदर असली दिखती है कि इन पर भरोसा कर लिया जाता है। सेना से जुड़े लोगों का भरोसा हासिल करने के लिए मोबाइल नंबरों का आदान प्रदान किया जाता है और व्हाट्सएप जैसे टूल से भी चैटिंग की जाती है। इस तरह की चैटिंग के दौरान अंतरंग तस्वीरें, बेहद निजी राज आदि जान लिए जाते हैं और फिर ब्लैकमेल करने में इनका इस्तेमाल किया जाता है। कई केसों में देखा गया है कि लड़की खुद को किसी यूरोपियन देश या किसी अमेरिका की बताती है। कई बार लड़की खुद को किसी अखबार या मैगजीन से जुड़ा बताती है। ऐसे में लोग सेना के अधिकारियों को थोड़ी जानकारी देने के एवज में अच्छा खासा पैसा ऑफर करते हैं। सैन्य प्रतिष्ठानों की तस्वीरें शेयर करने को भी कहा जाता है। आपको बता दें कि Honey Trap की आशंका को लेकर सेना पिछले कुछ सालों से काफी सतर्क है और वो समय-समय पर सैनिकों को आदेश देती आई है कि वो अपनी ड्यूटी के दौरान सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं करें। साथ ही संवेदनशील जगहों, गोपनीय कामों को सोशल मीडिया पर साझा ना करें। लेकिन फिर भी कई जवान इनका शिकार हो जाते हैं। वहीं ताजा मामला Meerut से सामने आया है, जिसमें हिंदू युवाओं को फंसाकर पैसे ऐंठे जा रहे थे। ऐसे में इस मामले में क्या बड़ी कार्रवाई आगे होती है, ये सवाल बड़ा है। इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर कर जरूर बताएं। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।